Hello friends, welcome to nexgen IRCTC YouTube channel. So आज के वीडियो में हम जानेंगे भारत के छह रेलवे संग्रहालय जिन्हें आपको देखने की आवश्यकता है। इसके बारे में और जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें डिटेल्स समझाया हमने, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो do like share and subscribe nexgen IRCTC YouTube channel. Let's start the video. पहली ट्रेन अठारह सौ तिरपन में मुंबई और ठाणे के बीच चलाई गई थी। तब से कई चीज़ें बदल गई हैं। भारतीय रेलवे बहुत बदल गया है। कुछ नई ट्रेनें चल रही है और कुछ पुरानी कबाड़ खाने में पड़ी हैं। समय के साथ भारतीय रेलवे द्वारा उपयोग की जाने वाली कुछ चीज़ें प्रतिष्ठित हो गई है और अधिकारियों ने उन चीज़ों को रेल संग्रहालय में जनता के सामने प्रदर्शित करने का निर्णय लिया। भारत में कई रेल संग्रहालय हैं और एक रेल उत्साही उनमें से किसी को भी नहीं देख सकता है। यहाँ हमने भारत के छः रेल संग्रहालयों की एक सूची तैयार की है, जिन्हें आपको अवश्य देखना चाहिए। भारतीय रेलवे द्वारा अतीत में उपयोग किए जाने वाले रेलवे और पुराने इंजनों के छिपे हुए तथ्यों को जानकर आपको आश्चर्य होगा। जिसमें फर्स्ट है राष्ट्रीय रेल संग्रहालय नई दिल्ली। भारत में राष्ट्रीय रेल संग्रहालय देश के सबसे पुराने और महत्वपूर्ण रेलवे संग्रहालयों में से एक है। नई दिल्ली के चाणक्यपुरी में स्थित यह संग्रहालय भारत की रेलवे विरासत पर केंद्रित है। यह एक फरवरी 1977 को खोला गया था और तब से संग्रहालय ने दिल्ली में एक प्रमुख पर्यटक आकर्षण के रूप में ख्याति प्राप्त कर ली है। इस शानदार जगह को देखने के लिए पूरे साल रेलवे के फैंस आते हैं। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय निश्चित रूप से दिल्ली में आपका पसंदीदा संग्रहालय होगा और ये आपके लिए फ़ोटो खिंचवाने के लिए एक अच्छी जगह है। यदि आप रेल के दीवाने हैं और भारत में रेल परिवहन के इतिहास के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको अपने जीवन काल में एक एक बार संग्रहालय अवश्य जाना चाहिए। भारत का पहला रेल संग्रहालय है और 10 हेक्टेयर के क्षेत्र में फैला है और सोमवार और राष्ट्रीय छुट्टियों को छोड़कर हर दिन खुला रहता है। इसमें भारतीय रेलवे प्रणाली के इतिहास और इसकी शुरुआत से लेकर आज तक के इतिहास पर एक हज़ार से अधिक प्रदर्शन है। रेलवे कलाकृतियों के साथ साथ रेलवे प्रणाली के कामकाज के मॉडल दिखाता है। ये अनूठा संग्रहालय विभिन्न अवधियों की ट्रेनों और लोकोमोटिव की दुर्लभ और ऐतिहासिक तस्वीरों का संग्रह प्रदर्शित करता है। आइए अब जानते हैं आप इस संग्रहालय तक कैसे पहुँच सकते हैं। दिल्ली रेल संग्रहालय का निकटतम मेट्रो स्टेशन येलो लाइन पर स्थित जोरबाग मेट्रो है। संग्रहालय मेट्रो से लगभग दो किलोमीटर दूर है। आप स्थानीय या ई रिक्शा किराए पर ले सकते हैं। अधिक आरामदायक यात्रा के लिए आप टैक्सी कैब भी बुक कर सकते हैं। सेकंड है हावड़ा रेल संग्रहालय। हावड़ा रेल संग्रहालय नई दिल्ली में राष्ट्रीय रेल संग्रहालय के बाद रेल उत्साही लोगों के लिए शुरू किया गया दूसरा रेल संग्रहालय है। यह भारतीय रेलवे के समृद्ध इतिहास को दर्शाता है, लेकिन पूर्वी रेलवे के इतिहास और विकास पर थोड़ा अधिक जोर दिया गया है। ब्रिटिश उपनिवेश के रूप में अपने समय में कलकत्ता ने भारतीय रेल प्रणाली के विकास के लिए एक केंद्र के रूप में कार्य किया है। ऐसा इसलिए था क्योंकि यह उस समय भारत का सबसे बड़ा और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन था। कोलकाता के बाहरी इलाके में हावड़ा शहर के केंद्र में स्थित हावड़ा जंक्शन रेल संग्रहालय का निकटतम रेलवे स्टेशन है। इसमें भारत में रेलवे पर सबसे बड़ी प्रदर्शनी है, जिसमें भारत और दुनिया में रेलवे प्रणाली के इतिहास के एक हज़ार से अधिक प्रदर्शन शामिल है।
हावड़ा रेल संग्रहालय लोगों के लिए आने जाने के लिए न्यूनतम प्रवेश शुल्क लेता है। आगंतुकों के लिए प्रवेश शुल्क दस रुपये प्रति व्यक्ति है और तीन साल से कम उम्र के बच्चे मुफ्त में जा सकते हैं। ये रेल संग्रहालय आगंतुकों के लिए सुबह साढ़े दस बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक खुला रहता है और ये सोमवार को बंद रहता है। आइए अब जानते हैं आप हावड़ा रेल संग्रहालय कैसे जा सकते हैं। हावड़ा कोलकाता में स्थित है। यह सड़क मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। आप निजी वाहनों के साथ साथ बसों और टैक्सियों जैसे सार्वजनिक वाहनों के माध्यम से संग्रहालय तक आसानी से पहुँच सकते हैं। ये हावड़ा जंक्शन रेलवे स्टेशन से सिर्फ पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। निकटतम हवाई अड्डा नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा है, जो संग्रहालय से अठारह किलोमीटर दूर स्थित है। थर्ड है मैसूर रेल संग्रहालय। मैसूर रेल संग्रहालय का एक लंबा इतिहास है, जिसमें इसने भारत में रेलवे प्रणाली के विकास और सामान्य रूप से इसके इतिहास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। संग्रहालय ऐतिहासिक इंजनों की एक बाहरी प्रदर्शनी की मेजबानी करने के लिए देश में एकमात्र स्थान होने के लिए प्रसिद्ध है। अन्य दिलचस्प प्रदर्शनों में अठारह से एमजी हेड क्रेन और बैटरी से चलने वाली मिनी टॉय ट्रेन शामिल है, जो संग्रहालय के आगंतुकों, विशेष रूप से बच्चों के साथ हिट है। कई दिलचस्प प्रदर्शनों में हाथ से संचालित क्रेन, भाप लोकोमोटिव की प्रतिकृति और मूल भाप इंजन है। मैसूर रेल संग्रहालय का समय सुबह दस बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक है। पर्यटक सोमवार और राष्ट्रीय अवकाश को छोड़कर सप्ताह के सभी दिन में इस संग्रहालय में जा सकते हैं। इस रेलवे संग्रहालय में अद्भुत संग्रह की खोज के लिए आगंतुकों से न्यूनतम प्रवेश शुल्क लिया जाता है। वयस्कों के लिए प्रवेश शुल्क पंद्रह रुपये प्रति व्यक्ति है, जबकि बच्चों के लिए यह केवल दस रुपये है। आइए अब जानते हैं आप मैसूर रेल संग्रहालय तक कैसे पहुँच सकते हैं। मैसूर रेल संग्रहालय शहर के केंद्र से सिर्फ तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। फोर्थ है चेन्नई रेल संग्रहालय। 2002 में स्थापित चेन्नई क्षेत्रीय रेलवे संग्रहालय, जिसमें भारतीय रेलवे विरासत का सबसे समृद्ध संग्रह है, दुनिया के सबसे पुराने और सबसे प्रतिष्ठित रेलवे संग्रहालयों में से एक है। लगभग छः हेक्टेयर के क्षेत्र में इस अद्भुत संग्रहालय में ब्रिटिश काल के कई भाप इंजन भी है। इसका उद्घाटन रेल मंत्री नीतीश कुमार ने 31 मार्च 2002 को किया था और 16 अप्रैल 2002 को इसे जनता के लिए खोल दिया था। चेन्नई रेल संग्रहालय हेरिटेज वॉक एक उपयुक्त गंतव्य है, क्योंकि इसमें ऐतिहासिक और तकनीकी दोनों तरह की प्रदर्शनी है। पूर्व में क्षेत्रीय रेल संग्रहालय के रूप में जाना जाता था। संग्रहालय में पुराने ब्रिटिश युग की गाड़ियाँ शामिल हैं, जिनमें से कुछ एक सदी से भी अधिक पुरानी है। चेन्नई रेल संग्रहालय सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक खुला रहता है। संग्रहालय मंगलवार से रविवार तक आगंतुकों के लिए खुला रहता है और प्रत्येक सोमवार और राष्ट्रीय अवकाश के दिन बंद रहता है। रेल संग्रहालय जाने के लिए कोई प्रवेश शुल्क नहीं है। आइए अब जानते हैं आप इस चेन्नई रेल संग्रहालय कैसे जा सकते हैं। क्षेत्रीय रेल संग्रहालय, जिसे अब चेन्नई रेल संग्रहालय कहा जाता है, चेन्नई के लक्ष्मीपुरम में स्थित है। एक बार कैब बुक करने के बाद इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की ओर बढ़े। जब आप फर्निशिंग रोड पर पहुंचेंगे तो आप आसानी से अपनी मंजिल का पता लगा लेंगे। संग्रहालय तक पहुंचने के लिए आप चेन्नई सेंट्रल से कैब या टैक्सी भी ले सकते हैं।
फिफ्थ है पुणे रेल संग्रहालय। पुणे में जोशी का लघु रेल संग्रहालय अपनी तरह का अनूठा संग्रहालय है। ये उन लोगों के लिए है जो जटिल रूप से डिजाइन की गई मॉडल ट्रेनों का आनंद लेते हैं। यह संग्रहालय पहली बार उन्नीस में जनता के लिए खोला गया था और जल्द ही इसकी नवीनता के कारण पुणे में पर्यटन का एक बड़ा हिस्सा बन गया। जो कभी बी एस जोशी का शौक हुआ करता था, वह जल्द ही पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बन गया, जिसमें उन्होंने कई मॉडल ट्रेनों का निर्माण किया था। दुर्भाग्य से संग्रहालय जाने के बाद जोशी का निधन हो गया, लेकिन उनका परिवार संग्रहालय के प्रबंधन में बहुत अच्छा काम कर रहा है। सिक्स्थ है रेवाड़ी रेल संग्रहालय। रेवाड़ी रेलवे विरासत संग्रहालय भारत के हरियाणा के रेवाड़ी शहर में दिल्ली एनसीआर में एक रेल संग्रहालय है। उन्नीस सौ तिरासी में शुरू हुआ यह भारत का एकमात्र बचा हुआ स्टीम लोको शेड है। रेवाड़ी RailHeritage संग्रहालय में भारत के कुछ अंतिम शेष भाप इंजन और दुनिया की सबसे पुरानी अठारह में निर्मित फेयरी क्वीन पर्यटन ट्रेन है। यह रेवाड़ी रेलवे स्टेशन के प्रवेश से 400 मीटर उत्तर में गुरुग्राम से 50 किलोमीटर और नई दिल्ली से चाणक्यपुरी राष्ट्रीय रेल संग्रहालय से उनहत्तर किलोमीटर दूर स्थित है। आइए अब जानते हैं आप रेवाड़ी स्टेशन कैसे पहुंच सकते हैं। आप रेवाड़ी बस स्टॉप या रेलवे स्टेशन से कैब या ई रिक्शा ले सकते हैं जो आपको म्यूजियम पॉइंट छोड़ देगा। तो ये है भारत के सबसे अच्छे रेल संग्रहालय जिन्हें आपको अपने जीवन काल में एक बार अवश्य देखना चाहिए।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी रेलवे से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन जानने के लिए nexgen IRCTC YouTube channel को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.